Hello everyone, welcome to LearnEasy Maths and Arts classes. आज इस video में हम एक्सरसाइज नंबर 4b करेंगे, integers की exercise 4b। In the previous video I explain you exercise 4a। अगर आपने वो video नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पर, फाइंड द फॉलोइंग सम। आपको सम फाइंड करना है। तो यहाँ पर आपको सबसे पहले इन क्वेश्चंस में साइन पे फोकस करना होता है, साइन कन्वेंशन सीखना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो मैं आपको कुछ बातें बता रहा हूँ, वो याद रखेंगे। साइन कन्वेंशन, एक पॉजिटिव नंबर और दूसरा पॉजिटिव नंबर अगर आपस में मल्टीप्लाई होते हैं या फिर डिवाइड होते हैं तो आपका प्लस और प्लस प्लस होता है। इसी तरह माइनस नंबर पहला और माइनस नंबर दूसरा अगर आपस में मल्टीप्लाई हो या फिर डिवाइड हो तो भी माइनस और माइनस क्या होगा, प्लस होगा। ये तो वो केस था जब दोनों साइन एक जैसे थे, प्लस प्लस सेम है ना तो प्लस हो गया, माइनस माइनस सेम है ना तो यहाँ पे भी क्या हो गया, प्लस हो गया। तो जब भी सेम साइन दिखेंगे और मल्टीप्लाई हो रहे होंगे तो आपको आंसर में प्लस का साइन यूज़ करना है। दूसरी चीज़, अगर साइन उल्टे हो जाएं, पहला प्लस का मल्टीप्लाई दूसरा माइनस का, या फिर पहला माइनस का मल्टीप्लाई दूसरा प्लस का, दोनों साइन जब उल्टे हों नंबरों में तो मल्टीप्लाई करने पे जब उल्टे साइन होंगे तो आंसर में माइनस लगेगा। तो ये चार बात ध्यान रखनी है किसके लिए, मल्टीप्लाई के लिए और डिवाइड के लिए। ये साइन कन्वेंशन मल्टीप्लाई और डिवाइड में यूज़ होगा। क्या कि प्लस प्लस सेम है तो प्लस होगा, माइनस माइनस ये भी सेम है तो प्लस होगा, प्लस माइनस उल्टे हैं तो माइनस आएगा, माइनस प्लस उल्टे हैं तो उल्टे में माइनस लेना है। ये आंसर में साइन लगते हैं, ठीक है। ये तो वो केस था जब हम मल्टीप्लाई या डिवाइड कर रहे थे। अब हम अगर ऐड या सब्ट्रैक्ट वाला कर रहे हैं वर्क, ऐड और सब्ट्रैक्ट, तो उसमें क्या होगा, उसमें केस अलग है। पहला नंबर प्लस का और दूसरा भी नंबर अगर प्लस का हो, प्लस और प्लस अगर दे रखे हो तो दोनों साइन सेम है, तो उस केस में आपको क्या करना है, ऐड करना है। और साइन किसका यूज़ करना है, क्योंकि दोनों नंबर प्लस के हैं ना, तो साइन हमें वैसे याद रखो कि जब एडिशन और सब्ट्रैक्शन होगा, मल्टीप्लाई या डिवाइड नहीं होगा, तो sign will be of greater number. Sign जो हम लगाएंगे आंसर में वो साइन ऑफ ग्रेटर नंबर का लगाएंगे, ठीक है। तो एडिशन और सब्ट्रैक्शन का केस है ये। मल्टीप्लाई और डिवाइड का केस बताया था मैंने, मल्टीप्लाई और डिवाइड में अलग चलता है, एडिशन और सब्ट्रैक्शन में अलग चलता है। तो दो नंबर प्लस और प्लस के हैं तो आपको उन्हें ऐड करना है और साइन बड़े वाले का लगाना है। दो नंबर माइनस के और माइनस के, दोनों नंबर माइनस और माइनस के हों, पहला भी माइनस का दूसरा भी माइनस का, तो उस केस में भी आपको क्या करना है, ऐड ही करना है।
माइनस माइनस भी क्या होगा, ऐड। और साइन किसका लगाएंगे, ग्रेटर नंबर का, जैसे मैंने अभी ऊपर बताया था वही सेम है, यहाँ बताया था ना, प्लस और प्लस होगा तो प्लस प्लस क्या होता है, ऐड होता है। सेम साइन है तो ऐड करेंगे, जैसे यहाँ था ना सेम साइन तो प्लस था, यहाँ भी सेम साइन था तो प्लस साइन था, बट यहाँ पर सेम साइन है तो प्लस करना है, लगाना नहीं। उसमें तो हम लगा रहे थे प्लस का साइन। मल्टीप्लाई या डिवाइड वाले क्वेश्चन में करना क्या होता है, या तो मल्टीप्लाई करेंगे दो नंबरों को या डिवाइड करेंगे, प्लस थोड़ी ना करेंगे। और एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चन में या तो ऐड किया जाता है या सब्ट्रैक्ट किया जाता है, बट साइन जो लगता है ना वो ग्रेटर नंबर का लगता है। तो आप सिंपल याद रखो, एडिशन और सब्ट्रैक्शन वाले क्वेश्चन में हम या ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे, बट साइन बड़े वाले का लगाएंगे। मल्टीप्लाई और डिवाइड वाले क्वेश्चन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आंसर या फिर डिवाइड करना पड़ेगा, बट साइन बड़े का नहीं लगेगा। मल्टीप्लाई और डिवाइड वाले क्वेश्चन में साइन बड़े वालों का नहीं आता, साइन ये आएगा, प्लस प्लस है तो प्लस लगाना पड़ेगा साइन, माइनस माइनस है तो प्लस लगाना पड़ेगा। तो ये हो गए आपके एडिशन और सब्ट्रैक्शन के दो साइन। ये तो वो थे जब आपने सेम सेम ले रखे थे। अगर एक नंबर प्लस का है और दूसरा नंबर माइनस का है, अब एडिशन और सब्ट्रैक्शन का क्वेश्चन है तो या तो ऐड किया जाएगा या सब्ट्रैक्ट किया जाएगा, इन्हीं में से कुछ होगा, मल्टीप्लाई तो करेंगे नहीं। तो प्लस और माइनस उल्टे साइन है ना, तो प्लस और माइनस का मतलब क्या होता है, यहाँ पे अभी मैंने बताया था उल्टे साइन हो प्लस और माइनस तो माइनस होता है, तो हम यहाँ पर करेंगे माइनस लगाएंगे नहीं करेंगे। साइन किसका यूज़ होगा, साइन तो बड़े वाले का यूज़ होगा, साइन ऑफ ग्रेटर नंबर। जो भी इन दो वैल्यू में बड़ी वैल्यू होगी उसके अंदर जो साइन लगा हुआ होगा वो आंसर में लग जाएगा। ऐसे ही पहला प्लस का हो जाए और दूसरा, पहला माइनस का और दूसरा प्लस का हो, पहला नंबर माइनस का हो और दूसरा नंबर प्लस का हो, और क्वेश्चन में मल्टीप्लाई डिवाइड कहीं ना हो, एडिशन या सब्ट्रैक्शन हो, तो या तो ऐड करना पड़ेगा इन्हें या सब्ट्रैक्ट। तो साइन देखोगे आप, माइनस और प्लस उल्टे साइन है ना, तो उल्टे साइन में आपको सब्ट्रैक्ट करना होगा माइनस, और साइन तो हमेशा किसका लगाना है, ग्रेटर नंबर का। तो ये बातें आप याद रखेंगे इन क्वेश्चन में, ठीक है। तो अब हम पहला क्वेश्चन देखते हैं। ब्रैकेट के अंदर है प्लस का 73, फिर प्लस ब्रैकेट के अंदर है प्लस का 37। सबसे पहले वर्क ये है कि आप ब्रैकेटों को हटाओ। First work is remove bracket. तो ब्रैकेट हटाने के लिए ना, ब्रैकेट के बाहर कौन सा साइन यूज़ हुआ हुआ है, प्लस का साइन या माइनस का, उस पर ज़रूर ध्यान दें। ब्रैकेट के बाहर भी और ब्रैकेट के अंदर भी, दोनों जगह साइन ज़रूर देखना है आपने। और साइन हमेशा लेफ्ट हैंड पर देखा जाता है नंबर के। सपोज करो एक नंबर लिखा 75 और इसका साइन अगर पूछा जाए ना, तो इसका साइन इसके राइट हैंड पे नहीं लगा हुआ होता, राइट हैंड पे नहीं होता है साइन, साइन का होता है लेफ्ट पर। और 75 के जो आगे साइन लगा हुआ है ना, वो उसका साइन नहीं है 75 का, वो तो उसके अगले वाले नंबर का साइन है। तो जो अगला नंबर होता है उसका साइन है ये प्लस। तो हम साइन हमेशा नंबर के लेफ्ट हैंड पर देखा जाता है। कहाँ देखा जाएगा, लेफ्ट पर। तो आपको क्या करना है, ये ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट को हटाना है और इस ब्रैकेट को भी हटाना है। तो ब्रैकेट का मतलब क्या होता है? ब्रैकेट मीन्स होता है मल्टीप्लाई। आउटसाइड नंबर की इनसाइड नंबर से क्या करनी, multiply. Bracket means multiply of outside and inside value, ठीक है। तो यहाँ पर आप ब्रैकेट के बाहर देखो कुछ भी नहीं है। जब ब्रैकेट के बाहर कुछ है ही नहीं तो हम मल्टीप्लाई 73 की किसी से नहीं करेंगे, ऐसे ही लिख देंगे। प्लस का साइन लगा के 73 को ऐसे ही लिख देना है। अब ये ब्रैकेट है, ये ब्रैकेट का मतलब भी क्या है, मल्टीप्लाई। किसकी मल्टीप्लाई? ब्रैकेट के बाहर जो वैल्यू है और ब्रैकेट के अंदर जो वैल्यू है। वैल्यू तो है नहीं बट साइन है। देखो ब्रैकेट के बाहर उल्टे हाथ पर क्या है, प्लस का साइन। ब्रैकेट के अंदर क्या है, वो भी प्लस का साइन। तो आउटसाइड वाले साइन को इनसाइड वाले साइन से क्या करना है, ब्रैकेट है ना, तो ब्रैकेट का मतलब क्या, मल्टीप्लाई। तो प्लस की मल्टीप्लाई प्लस से होनी है। तो मल्टीप्लाई वाले केस में देखो plus multiply plus same sign होंगे तो आंसर क्या आएगा, प्लस का आएगा। तो हम दो दो साइन ना लगा करके एक ही साइन लगा देंगे और 37 लिख देंगे। अब अगला वर्क क्या करना है, कहीं पे भी मल्टीप्लाई का सिंबल तो है नहीं और ना ही ब्रैकेट है, तो हम इन दो वैल्यूज़ को या तो ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट करेंगे। अब उसको देखना है कि ऐड किया जाए या सब्ट्रैक्ट किया जाए, तो साइन चेक करने पड़ेंगे। 73 का साइन इसके उल्टे हाथ पर देखना है, लेफ्ट हैंड पर। ये किसका साइन है, 73 का। 37 का साइन कौन सा है, ये वाला। दोनों नंबर्स के साइन क्या है, प्लस। तो जब दोनों नंबर प्लस प्लस के होते हैं तो प्लस और प्लस क्या होता है, सेम साइन है ना, तो ऐड होता है। तो हमें इन्हें क्या करना है, ऐड करना है। तो इन्हें जब आप ऐड करोगे 73 को और 37 को, तो आंसर हो जाएगा 110। अब आंसर जो लिखा ना, उस आंसर के लेफ्ट हैंड पर आपको साइन भी लगाना पड़ेगा। साइन दो ही होते हैं, या तो प्लस का साइन या माइनस का साइन। तो साइन किसका यूज़ होगा, जब हम ऐड या सब्ट्रैक्ट क्वेश्चन करते हैं तो साइन ग्रेटर नंबर का यूज़ होता है। तो इनमें ग्रेटर कौन है, 73 बड़ी वैल्यू दिख रही है, तो 73 के उल्टे हाथ पे प्लस है ना, तो आंसर में भी क्या आ जाएगा, प्लस आ जाएगा, बड़ी वैल्यू का साइन। ये हो गया आपका पार्ट नंबर फर्स्ट। अब देखो part number second, 125 plus bracket plus का 35। फर्स्ट वर्क मैंने आपको क्या बताया था फर्स्ट पार्ट में कि हमें सबसे पहले तो ब्रैकेट हटानी होती है। 125 तो ब्रैकेट के बिना लिखा हुआ है, तो बिना ब्रैकेट के है तो हम इसको एज it is लिख देते हैं। अब बात करें इस ब्रैकेट की, तो जो ब्रैकेट होती है ना, उस ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। तो ब्रैकेट के बाहर क्या है और ब्रैकेट के अंदर क्या है। ब्रैकेट के बाहर कोई नंबर नहीं है, ब्रैकेट के बाहर एक साइन है, तो अंदर भी साइन देखेंगे, दोनों साइन देखेंगे और दोनों साइन को क्या करना है, मल्टीप्लाई। मल्टीप्लाई वर्ड क्यों बोला मैंने, ब्रैकेट है ना, तो ब्रैकेट का मतलब मल्टीप्लाई। तो प्लस की मल्टीप्लाई प्लस से होनी है। तो मल्टीप्लाई वाले केस में देखोगे जब प्लस और प्लस होता है तो सेम साइन में हम बड़ा या छोटा नहीं देखते, ये तो मल्टीप्लाई कर रहे हैं। मल्टीप्लाई वाले केस में ग्रेटर वैल्यू नहीं देखी जाती, तो हम यहाँ मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो प्लस और प्लस का साइन प्लस आ जाएगा। सेम है ना, देखो प्लस मल्टीप्लाई प्लस क्या होता है, सेम है तो प्लस लेने हैं और नंबर को ऐसे ही लिख देना है। अब कहीं पे भी ना तो मल्टीप्लाई का साइन दिख रहा है और ना ही ब्रैकेट दिख रही है, तो मल्टीप्लाई फिनिश हो गई। अब बारी है ऐड या सब्ट्रैक्ट करने की। तो 125 के लेफ्ट हैंड पर साइन देखेंगे, लेफ्ट पर साइन हमेशा उल्टे हाथ पर देखना है, सीधे पर नहीं। तो 125 के उल्टे हाथ पर कोई साइन ही नहीं है, ना तो प्लस का साइन दिख रहा है और ना माइनस का। तो ऐसे NUMBERS कुछ भी लिखा हुआ है, जैसे 125 लिखा हुआ है, ऐसे NUMBERS जिनके उल्टे हाथ पर कोई साइन ही नहीं होता ना, वहाँ पर प्लस होता है, याद रखें। तो ये 125 का साइन क्या है, प्लस है। नहीं लग रहा कोई बात नहीं, बट एक्चुअल में यहाँ क्या साइन है, प्लस साइन। और 35 के उल्टे हाथ पर क्या है, प्लस साइन। मल्टीप्लाई कहीं है नहीं, दोनों नंबर कौन से साइन के हैं, प्लस प्लस साइन के हैं, तो ऐड करेंगे हम। क्यों ऐड करेंगे, क्योंकि जब सेम साइन होते हैं ना प्लस और प्लस, तो क्या करना होता है, ऐड। तो हम इन्हें ऐड करेंगे 125 को और 35 को, तो आंसर हो जाएगा 160। और आंसर लिखने के बाद चाहे आप ऐड करो चाहे आप सब्ट्रैक्ट करो, ऐड और सब्ट्रैक्ट वाले क्वेश्चन में आंसर लिखने के बाद साइन बड़ी वैल्यू का लगता है। 125 बड़ी वैल्यू दिख रही है, इसके उल्टे हाथ पे प्लस था तो आंसर में भी क्या लगाएंगे, प्लस। प्लस उल्टे हाथ पर लगाना कंपलसरी नहीं होता, बट आप लगाएंगे तो अच्छा है, आपको पता होना चाहिए। तो आप प्लस का 160 लिख दो या फिर खाली 160 लिख दो, एक ही बात है। जैसे यहाँ था 125 था ना, हमने इसे क्या लिख दिया था, प्लस का 125 लिख दिया था। प्लस लगाओ या मत लगाओ उल्टे हाथ पर बिल्कुल शुरू में, तो बिल्कुल स्टार्टिंग में प्लस लगाना कंपलसरी नहीं होता, बट आप लगाएंगे तो अच्छा है, ठीक है। तो ये हो गया आपका सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट देखो, ब्रैकेट में है प्लस का 212 प्लस 86। तो यहाँ ब्रैकेट आ रही है, ब्रैकेट मीन्स मल्टीप्लाई। किसकी मल्टीप्लाई, ब्रैकेट के बाहर जो लेफ्ट हैंड पर है, राइट हैंड पे नहीं देखना, लेफ्ट हैंड पर देखना है। लेफ्ट हैंड पे तो कुछ है ही नहीं, जब यहाँ कुछ है ही नहीं लेफ्ट हैंड पे ब्रैकेट के बाहर, तो ब्रैकेट को ऐसे ही हटा दो और डायरेक्ट लिख दो प्लस का 212 प्लस का 86। अब नेक्स्ट वर्क क्या करेंगे हम, दोनों NUMBERS या तो ऐड होंगे या फिर सब्ट्रैक्ट होंगे, तो उसके लिए हमें देखने पड़ेंगे साइन। दोनों NUMBERS के साइन एक जैसे दिख रहे हैं और जब भी दोनों नंबर के साइन एक जैसे दिखें तो आप ऐड करोगे, कभी भी सब्ट्रैक्ट नहीं करोगे। जब एक जैसे दिखें, प्लस प्लस दिख रहा है, चाहे माइनस माइनस दिखा ना, वो भी तो एक जैसे होंगे, माइनस माइनस, तो भी आपको प्लस ही करना है। तो अब हम इन्हें प्लस कर लेते हैं 212 को और 86 को। तो जब आप इन्हें ऐड कर लोगे तो ये हो जाएगा 298।
आंसर लिखने के बाद उस आंसर में लेफ्ट हैंड पर साइन भी लगाना कंपलसरी है, हर बार लगाएंगे हर पार्ट में। मैंने पिछले दो पार्ट में भी लगाया था, इसमें भी लगाऊंगा। और किसका साइन लगाऊंगा, चाहे आप ऐड करो चाहे आप सब्ट्रैक्ट करो, साइन तो हमेशा बड़ी वैल्यू का लगेगा। कौन बड़ा दिख रहा है इन दोनों NUMBERS में? 212 बड़ा दिख रहा है, 212, जिसके उल्टे हाथ पर प्लस था, तो हम भी आंसर में क्या लगाएंगे, प्लस का 298। तो फाइनल आंसर आपका क्या हो गया, या तो आप प्लस का 298 लिख दो या फिर प्लस मत लगाओ 298 लिख दो, वो भी ठीक है। अब आ जाते हैं नेक्स्ट पार्ट पे, पार्ट नंबर 4। फोर्थ पार्ट क्या है आपका, ब्रैकेट में है माइनस थर्टी सिक्स प्लस ब्रैकेट में है माइनस फोर्टी टू। तो सबसे पहला वर्क हमें क्या करना होता है, हमें ब्रैकेट को हटाना होता है। तो हम ब्रैकेट को हटाने के लिए ब्रैकेट के बाहर भी साइन देखेंगे और ब्रैकेट के इनसाइड में भी। तो ब्रैकेट ये है, इसके लेफ्ट हैंड पर बाहर कुछ भी नहीं है, जब कुछ है ही नहीं साइन तो ब्रैकेट ऐसे ही हटा दो और माइनस का 36 को ऐसे ही लिख दो बिना ब्रैकेट के, ये लिख दिया। अब इस ब्रैकेट की बारी है, ये जो ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर क्या है, बाहर की साइड, ब्रैकेट के अंदर नहीं, ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर ये प्लस का साइन दिख रहा है। कौन सा साइन है ये, प्लस, और अंदर क्या साइन है, माइनस। ये ब्रैकेट है, ब्रैकेट किसे कहते हैं, ब्रैकेट कहते हैं मल्टीप्लाई को। तो प्लस और माइनस उल्टे साइन है ना, जब दो साइन उल्टे होते हैं प्लस और माइनस, तो आपका साइन क्या यूज़ होता है, माइनस साइन यूज़ होता है उल्टे साइन में। और नंबर क्या है, 42। अब नेक्स्ट वर्क क्या करेंगे, दोनों नंबर के साइन देखेंगे, या तो इनको माइनस करना पड़ेगा या इनको प्लस। तो आप खाली बीच का साइन ना देखें, कभी आप सोचो कि बीच में इन दोनों नंबर के माइनस है तो इन्हें माइनस कर दिया जाए, ऐसा नहीं है। आपको दोनों नंबर के साइन देखने हैं। 36 के उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस, थर्टी, फोर्टी टू के उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस। दोनों साइन एक जैसे दिख रहे हैं, दोनों NUMBERS के साइन कैसे हैं, सेम। तो जब सेम साइन होते हैं तो आपको प्लस लेना होता है, मतलब आपको इन्हें प्लस लगाना नहीं, अगर आपने प्लस लगा दिया तो गलत हो जाएगा, प्लस करना है। साइन किसका लगाएंगे, साइन तो बड़ी वैल्यू का लगाएंगे। जब हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन बड़ी वैल्यू का लगाते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर माइनस और माइनस एक जैसे साइन दिख रहे थे और एक जैसे साइन दिखने की वजह से दो वैल्यू को प्लस किया जाता है। तो जब आप इन्हें प्लस करोगे तो आपका आंसर आएगा 78। और आंसर में साइन किसका लगेगा, जो बड़ी दिख रही होगी। 36 और 42 में कौन बड़ा दिख रहा है, 42 बड़ा दिख रहा है। 42 के लेफ्ट पे क्या है, माइनस, तो आंसर में भी माइनस आएगा। तो ये हो गया आपका फोर्थ पार्ट का आंसर। अब आए फिफ्थ पार्ट पे, माइनस नाइन्टी टू plus minus twenty nine. तो फर्स्ट स्टेप क्या होता है, ब्रैकेट को हटाना। तो ये ब्रैकेट अगर हम हटाएं तो ब्रैकेट के बाहर लेफ्ट हैंड पर देखना, राइट पे नहीं देखना, उल्टे हाथ पर, यहाँ ब्रैकेट के बाहर लेफ्ट हैंड पर, लेफ्ट हैंड पे कुछ भी नहीं है तो ब्रैकेट ऐसे ही हटा दो और माइनस का 92 लिख दो। अब ये ब्रैकेट हटानी है, यहाँ से लेके यहाँ तक है ये ब्रैकेट। ब्रैकेट के बाहर कौन सा साइन है, प्लस, लेफ्ट हैंड पर, और ब्रैकेट के अंदर क्या है, माइनस। तो ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई। और जब हम मल्टीप्लाई वाला केस कर रहे होते हैं ना, तो हमें बड़ी या छोटी वैल्यू कुछ नहीं देखनी, हमें तो बस साइन पे फोकस करना है। दो साइन कैसे हैं, ये प्लस और माइनस उल्टे साइन है तो माइनस आ जाएगा। माइनस लगाने के बाद इस नंबर को नोट कर दो। अब अगला वर्क क्या करेंगे, दोनों नंबर के साइन चेक करेंगे। कहीं पे भी मल्टीप्लाई नहीं दिख रहा और ना ही ब्रैकेट दिख रही है, इसलिए हम इनको या तो ऐड करेंगे या सब्ट्रैक्ट। उसके लिए हमें देखने पड़ेंगे साइन। इसका साइन माइनस है, इसका भी साइन लेफ्ट हैंड पे माइनस है, दोनों के लेफ्ट पे क्या है, माइनस। एक जैसे जब साइन दिखे तो आपको क्या करना होता है, एक जैसे साइन दिखने पे प्लस करना होता है। तो फिफ्थ पार्ट का आंसर जब आप ऐड करोगे तो क्या आएगा, 121। लेकिन ये फाइनल आंसर नहीं है, आंसर लिखने के बाद उसमें साइन भी लगाया जाता है। जब ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं तो साइन बड़ी वैल्यू का, तो 92 बड़ा दिख रहा है, बड़े वाले का साइन माइनस आ जाएगा यहाँ। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर। अब आ जाए सिक्स पार्ट पे। ब्रैकेट में है माइनस का 315 प्लस ब्रैकेट में है माइनस का 18। तो सबसे पहले तो हम ब्रैकेट हटाएंगे। ये ब्रैकेट इसके अंदर माइनस है और बाहर लेफ्ट हैंड पे कोई साइन ही नहीं है। जब कोई साइन ही नहीं है ब्रैकेट के बाहर, ब्रैकेट ऐसे ही हटा दो और माइनस का 315 ऐसे ही लिख दो। अब ये वाली ब्रैकेट हटाएंगे, इस ब्रैकेट के लेफ्ट हैंड पर क्या है, प्लस, और अंदर क्या साइन है, माइनस। क्योंकि ब्रैकेट के बाहर और अंदर आने वाले साइन उल्टे हैं, एक प्लस का है और एक माइनस का, तो उल्टे साइन में माइनस लिया जाता है, प्लस नहीं लेंगे। 18 को ऐसे ही लिख दो। अब दोनों साइन देखो जो दोनों नंबरों में है, इसके लेफ्ट पे क्या है, माइनस, इसके लेफ्ट पे क्या है, माइनस, क्योंकि दोनों साइन एक जैसे हैं। तो जब साइन एक जैसे दिखते हैं ना, चाहे वो प्लस प्लस दिख रहे हों चाहे वो माइनस माइनस दिख रहे हों, जैसे कि यहाँ माइनस माइनस दिख रहे हैं, तो एक जैसे साइन जब दिखेंगे तो आपको प्लस करना है। प्लस अगर आपने लगा दिया तो गलत, माइनस और माइनस प्लस होता है, बट हम प्लस लगाएंगे नहीं, लगाना तो बड़ी वैल्यू का साइन है, प्लस नहीं लगाएंगे, प्लस को करेंगे। तो प्लस लगाने के बजाय प्लस किया जाएगा। तो 315 और 18 जब आप जोड़ोगे तो आंसर आ जाएगा 333। और साइन किसका लगा देंगे, जो इनमें बड़ा दिख रहा है, माइनस का 315, तो माइनस लिख देंगे यहाँ। ये हो गया आपका फाइनल आंसर सिक्स्थ पार्ट का। अब देखें पार्ट नंबर 7।
179 प्लस माइनस का 85। तो सबसे पहले तो हम ब्रैकेट हटाएंगे। 179 तो बिना ब्रैकेट के है तो ऐसे ही लिख दो। इस वाली ब्रैकेट को हटाने के लिए बाहर क्या साइन है, प्लस, अंदर क्या साइन है, माइनस। प्लस और माइनस उल्टे साइन है, जब भी उल्टे साइन दिखते हैं तो उनमें से माइनस लिया जाता है, तो माइनस ले लो, प्लस को छोड़ दो, 85 आ जाएगा ऐसी। अब इन दोनों नंबर को या तो प्लस करना है या माइनस करना है। इन दोनों नंबर को या तो ऐड या फिर सब्ट्रैक्ट। तो साइन उल्टे हाथ पर देखे जाते हैं और उन्हीं साइनों को देखकर पता चलता है कि हमें प्लस करना चाहिए या माइनस। तो 179 के उल्टे हाथ पे ना तो प्लस लगा हुआ है साइन ना माइनस, तो ऐसे में जब कोई साइन नहीं होता ना तो वहाँ पे हम क्या लगाते हैं, प्लस। तो भले से यहाँ 179 के लेफ्ट पे कोई साइन नहीं था, बट क्या साइन लेना पड़ेगा हमें, प्लस लेना पड़ेगा। जिसमें कोई साइन नहीं होता वहाँ हम खुद लेंगे क्या, प्लस का साइन। तो 179 प्लस का है और 85 माइनस का है, तो दो साइन आ गए, प्लस का और माइनस का। प्लस और माइनस उल्टे साइन है, तो प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस होता है। माइनस करेंगे, लगाना नहीं है माइनस, लगाएंगे तो बड़ी वैल्यू का साइन, क्योंकि अब हम इनमें मल्टीप्लाई नहीं कर रहे। जब मल्टीप्लाई नहीं करते तो हमें साइन बड़ी वैल्यू का लगाना होता है। तो बड़ी वैल्यू इनमें कौन दिख रही है, 179 बड़ा दिख रहा है जिसमें प्लस है, तो हम आंसर में भी क्या लगाएंगे, प्लस का सिंबल लगाएंगे, माइनस नहीं लगाएंगे। बट दोनों के साइन देख के क्या पता चल रहा है कि प्लस और माइनस उल्टे साइन है तो माइनस होना चाहिए। तो इनको क्या कर लो आप, इनको आप करोगे माइनस। तो सेवन्थ पार्ट का जब आंसर आप माइनस करके निकालोगे तो वो क्या आ जाएगा, 94। अब आ जाए नेक्स्ट पार्ट पर, पार्ट नंबर 8। एट्थ पार्ट है आपका ब्रैकेट में माइनस का 118 प्लस 210। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, जैसे अभी तक हमने करा है बाकी क्वेश्चन में, सबसे पहले तो ब्रैकेट हटाई जाएगी। First we will remove the bracket. तो ब्रैकेट ये वाली हटाने के लिए लेफ्ट पर देखोगे कोई साइन ही नहीं है, तो ब्रैकेट ऐसे ही हटाकर डायरेक्ट लिख देंगे माइनस का 118 और आगे ब्रैकेट है ही नहीं तो प्लस का 210 ऐसे ही लिख दो। अब नेक्स्ट स्टेप क्या करेंगे आप, इन दोनों वैल्यूज़ में जो बड़ी है ना उसका साइन आंसर में लगा दो। साइन किसका लगाओगे, जो बड़ी दिख रही है, 210 बड़ा दिख रहा है तो इसका साइन प्लस था लेफ्ट पर, तो हम भी आंसर में प्लस लगाएंगे, तो साइन तो लग गया। अब इन दोनों के साइन क्या है, एक में प्लस माइनस है और दूसरे में प्लस है। One number is having minus sign, another number is having plus. तो दोनों साइन जब देखें तो उल्टे साइन आ रहे हैं। उल्टे साइन जब होते हैं तो क्या होता है, माइनस। प्लस और माइनस उल्टे साइन है ना, तो माइनस होता है। तो आप इन दोनों को क्या करोगे, माइनस करोगे और माइनस करके आंसर आ जाएगा आपका 92। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर पार्ट 8 का। अब आ जाए पार्ट नंबर 9 पे। पार्ट नंबर 9, माइनस का 64 है प्लस ब्रैकेट में प्लस का 18। सबसे पहला वर्क क्या करेंगे, ब्रैकेट को हटाएंगे और ब्रैकेट हटाने के लिए उल्टे हाथ पर ब्रैकेट के बाहर कुछ भी नहीं है तो ब्रैकेट ऐसे ही हट के माइनस सिक्सटी फोर आ जाएगा। ये ब्रैकेट जब आप हटाएंगे तो बाहर भी प्लस है, अंदर भी ब्रैकेट में प्लस है, दोनों साइन एक जैसे हैं तो प्लस आएगा, माइनस नहीं आएगा। दोनों साइन एक जैसे हों तो प्लस ले लो 18। अब ब्रैकेट का खेल ख़त्म। जब ब्रैकेट का खेल ख़त्म हो जाता है तो आपको साइन दो नंबरों में जो बड़ा होगा उसका लगाना पड़ेगा आंसर में। तो इनमें बड़ा कौन दिख रहा है, 64 बड़ा दिख रहा है तो माइनस लगा दो। साइन लगाने के बाद आप दोनों के साइन चेक करो और वो दोनों के साइन देख के पता करो कि आपको ऐड करना है या सब्ट्रैक्ट। इसका साइन क्या है, लेफ्ट पे माइनस, इसका साइन क्या है, लेफ्ट पे प्लस। माइनस और प्लस उल्टे साइन है तो माइनस और प्लस क्या होता है, माइनस, तो आप माइनस कर दो इनको। तो 64 और 18 को जब आप माइनस करोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 46। ये हो गया आपका नाइन्थ पार्ट। अब आए tenth part, part number tenth. Tenth part में आपका क्या है क्वेश्चन, माइनस का 142 है प्लस फिर प्लस का 142 है। तो सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे पहला स्टेप ये है कि आप ब्रैकेट हटाओ, जैसे अभी तक बाकी पार्ट में करा था। तो ये ब्रैकेट हटाने के लिए, ये जो ब्रैकेट है इसे हटाने के लिए ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर देखा जाएगा। ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर क्या है, कोई साइन ही नहीं है बाहर। जब कोई साइन ही नहीं है तो माइनस का 142 ऐसे ही लिख दिया जाए। अब ये वाली ब्रैकेट हटाएंगे, ये ब्रैकेट हटाने के लिए बाहर क्या है, प्लस, और ब्रैकेट के अंदर क्या है, वो भी प्लस। जब दोनों साइन एक जैसे हों, दोनों साइन क्या हों, एक जैसे, तो आपको प्लस ही लगाना है, माइनस नहीं लगाना। और नंबर उतार दो कितना, 142। अब अगला वर्क क्या करेंगे, आपको यहाँ एक नई चीज़ दिखाई दे रही है जो अभी तक किसी क्वेश्चन में नहीं थी, वो ये कि दोनों नंबर 142 142 हैं, एक के उल्टे हाथ पे प्लस है और दूसरे के उल्टे हाथ पे माइनस। तो ऐसा कभी कुछ दिखाई दे क्या कि नंबर तो एक जैसे हों और एक में माइनस लग रहा हो और दूसरे में प्लस लग रहा हो, तो आप ऐसे नंबरों को कट करके आंसर क्या लिखोगे, ज़ीरो। तो फाइनल आंसर आपका टेंथ का क्या हो गया, ज़ीरो। अब आ जाए नेक्स्ट पार्ट पे, पार्ट नंबर 11। पहला नंबर है 412 प्लस दूसरा नंबर ब्रैकेट में है माइनस का 503। सबसे पहले तो हम ब्रैकेट हटाएंगे, तो 412 को तो कुछ नहीं करना। ब्रैकेट हटाने के लिए बाहर क्या है, प्लस का साइन, अंदर क्या है, माइनस का साइन। तो प्लस और माइनस माइनस होता है तो माइनस लगा देंगे और नंबर वही लिखेंगे।
तो ब्रैकेट हटाने के लिए हमें साइन बड़ा बड़े का नहीं देखना होता। जब ब्रैकेट हटानी होती है ना तो साइन आप दोनों चेक करो, बाहर भी ब्रैकेट के क्या है और अंदर भी क्या है, उसके हिसाब से साइन लगाओगे। बड़ी या छोटी वैल्यू नहीं देखते ब्रैकेट हटाने में। बड़ी या छोटी वैल्यू तो तब देखते हैं जब हम दो वैल्यू को आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं, जैसे कि अब अगले स्टेप में करेंगे। तो अब आप ब्रैकेट तो कहीं दिख नहीं रही, तो आप इनमें जो बड़ा नंबर दिख रहा है ना उसका साइन लगा दो। बड़ा नंबर कौन है? 503 माइनस का, तो 503 के उल्टे हाथ पे माइनस है तो इसलिए हमने माइनस लगा दिया। 412 छोटा नंबर था, छोटा नंबर था इसलिए इसका साइन हमने नहीं लगाया। अच्छा, इसके उल्टे हाथ पे कोई साइन ही नहीं है तो इसके में क्या लेंगे हम? प्लस साइन। जिसमें उल्टे हाथ में कुछ नहीं होता उसमें क्या होता है? प्लस। तो यहाँ पर हम 412 के उल्टे हाथ पे क्या लिख देंगे कि ये प्लस का नंबर है। अगला स्टेप क्या करना है, आपने बड़ी वैल्यू का साइन देख के तो लगा लिया, अब दोनों के साइन देखो, इसके अंदर तो लेफ्ट पे प्लस साइन है और इसमें लेफ्ट पे माइनस है, दोनों साइन कैसे हैं? डिफरेंट है, उल्टे हैं, सेम नहीं है, अपोजिट साइन है, एक प्लस का और एक माइनस का। तो जब प्लस और माइनस होता है तो आप माइनस लोगे, उल्टे साइन वालों में क्या लोगे? माइनस। दैट मीन्स 412 और 503 को आपने क्या करना है? माइनस करना है। तो जब आप इन्हें माइनस कर लोगे ना तो आपका आंसर बनेगा 91। तो ये हो गया आपका आंसर पार्ट नंबर इलेवेंथ का। अब आ जाए लास्ट पार्ट पे, पार्ट नंबर ट्वेल्थ। एक है 176 प्लस दूसरा है माइनस का 176। तो सबसे पहला स्टेप क्या है? ब्रैकेट हटाना। इसमें तो ब्रैकेट है नहीं तो ये तो ऐसे ही आ जाएगा। ये ब्रैकेट जब आप हटाओगे तो बाहर तो प्लस है और अंदर माइनस है, उल्टे साइन है ना, प्लस और माइनस उल्टे हैं, तो हम क्या करेंगे, ब्रैकेट हटाने में बड़ी या छोटी वैल्यू नहीं देखते, प्लस और माइनस उल्टे साइन है तो हम माइनस लगा देंगे और नंबर क्या लिखेंगे 176। इसके लेफ्ट हैंड पे माइनस, इसके लेफ्ट हैंड पे कुछ नहीं है तो ये कैसा नंबर है, ये प्लस का नंबर है। अभी मैंने पिछले एक पार्ट में बताया था आपको, नंबर तो एक जैसे दिख रहे हैं, एक में प्लस है और दूसरे में माइनस, तो ऐसे में हम नंबरों को कट कर देते हैं। यहाँ भी बताया था मैंने आपको, देख लो। तो नंबरों को कट करके आंसर क्या लिख देते हैं, ज़ीरो। तो फाइनल आंसर आपका क्या हो गया, ये ज़ीरो। तो इस तरह से आप ये सारे पार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर वन के। अब आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, question number two. First part कैसे करेंगे इसका, इवेल्युएट लिखा है, सेम स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन में करे थे। ब्रैकेट के अंदर है प्लस का 110 माइनस ब्रैकेट के अंदर है प्लस 20। सबसे पहले तो हमें ब्रैकेट हटानी है, जैसे मैंने बताया था। ब्रैकेट यहाँ उल्टे हाथ पर ब्रैकेट के कुछ है नहीं, कोई साइन ही नहीं है, ना तो प्लस लग रहा है और ना माइनस, तो हम इस ब्रैकेट को हटाकर डायरेक्ट प्लस का 110 लिखेंगे। अब ये ब्रैकेट देखें तो इस ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर है माइनस और अंदर की साइड प्लस, दोनों साइन उल्टे दिख रहे हैं, तो जब दोनों साइन उल्टे दिखेंगे तो आपको क्या लगाना है, माइनस का साइन, और नंबर एज इट इज़ लिख देना है। अब ब्रैकेट हट चुकी है। जब ब्रैकेट हट जाती है तो दो नंबर को जब आप सॉल्व करोगे तो उनमें जो बड़ा दिख रहा होगा उसका साइन आप आंसर में पहले ही लगा दो। कौन बड़ा दिख रहा है इनमें, 110 बड़ा दिख रहा है, उसका साइन प्लस है तो आंसर में भी प्लस पहले ही लगा दो आप, ठीक। अब दोनों साइन दोबारा देखो, अभी तो हमने सिर्फ बड़े वाले का साइन देखा था, अब दोनों के साइन देखो, एक में प्लस है दूसरे में माइनस, उल्टे साइन है, दैट मीन्स इनको आप क्या करोगे, माइनस करोगे। तो जब आप इन्हें माइनस कर लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 90। चाहे आप इसे प्लस का 90 लिख दो, चाहे आप बिना प्लस लगाए 90 लिख दोगे, वो भी ठीक होगा। अब आ जाते हैं पार्ट नंबर सेकंड पे। 500 माइनस ब्रैकेट में प्लस का 217, तो ब्रैकेट हटाएंगे सबसे पहला वर्क, 500 तो ऐसे ही आएगा। ये ब्रैकेट जब आप हटाओगे तो ब्रैकेट के बाहर माइनस है और अंदर प्लस है, ऐसे में जब उल्टे साइन होंगे तो आपको माइनस लेना है, प्लस को छोड़ देना है। तो माइनस और प्लस माइनस हो गया 217। अब ब्रैकेट हट चुकी है तो अब यहाँ हमें बड़ी वैल्यू को देखना होगा और उसका साइन आंसर में लगाना होगा। तो बड़ी वैल्यू कौन दिख रही है, 500 बड़ा है और 217 छोटा है। तो साइन तो लेफ्ट पे देखते हैं, तो 500 के उल्टे हाथ पे कोई साइन ही नहीं है, दैट मीन्स यहाँ आप प्लस लगाओगे तो प्लस का नंबर 500 बड़ा है और 217 छोटा है, तो प्लस का साइन बड़े वाले का आंसर में लगा देते हैं। अब दोनों साइन देखोगे, अभी तो सिर्फ बड़े वाले का देखा था, अब हम दोनों साइन देखेंगे और वो दोनों साइन देख के पता चलेगा कि हमें ऐड या सब्ट्रैक्ट करना है। तो देखो इसमें प्लस है और इसमें माइनस, उल्टे साइन आने से क्या करते हैं, माइनस, तो आप इन दोनों को माइनस करोगे तो आंसर आ जाएगा 283। जब आप रफ में इन्हें क्या कर लोगे, माइनस कर लोगे। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर सेकंड। अब देखिए पार्ट नंबर थर्ड, थर्ड पार्ट है आपका प्लस का 165 माइनस फिफ्टी सिक्स। तो सबसे पहले तो हम ये ब्रैकेट हटाएंगे। तो ब्रैकेट हटाने के लिए बाहर देखा लेफ्ट हैंड पे कुछ है ही नहीं साइन यहाँ, जब कोई साइन ही नहीं है तो ब्रैकेट हट के डायरेक्ट ऐसे ही लिख दो प्लस का 165, आगे का नंबर भी ऐसे ही लिख दो क्योंकि उसमें ब्रैकेट ही नहीं है। अब ये जो दो नंबर लिखे इनमें जो बड़ी वैल्यू दिख रही है उसका साइन लगा दो आप। तो इनमें से बड़ा कौन दिख रहा है, 165 बड़ा दिख रहा है और 165 के लेफ्ट पे प्लस है, इसलिए हम यहाँ भी आंसर में प्लस का साइन लगाएंगे। साइन तो लग चुका, अब ये पता करना है कि प्लस करना पड़ेगा या माइनस। तो एक नंबर प्लस का है, दूसरा नंबर माइनस का है, उल्टे साइन आ रहे हैं, प्लस और माइनस माइनस होता है, दैट मीन्स इनको आप क्या करोगे, माइनस करोगे और आपको आंसर मिल जाएगा 109। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर पार्ट नंबर थर्ड का। अब देखो पार्ट नंबर फोर, 45 माइनस ब्रैकेट में प्लस का 72। तो 45 को तो ऐसे ही लिखना है क्योंकि ये बिना ब्रैकेट के है। यहाँ ब्रैकेट आ रही है और ब्रैकेट के बाहर है माइनस और अंदर है प्लस, उल्टे साइन आ रहे हैं। जब उल्टे साइन होते हैं एक प्लस और एक माइनस तो माइनस लगाना होता है और नंबर को ऐसे ही लिखना है। अब अगला वर्क क्या करेंगे, इन दोनों में जो बड़ी वैल्यू है उसका साइन लगाएंगे। 45 के लेफ्ट पे कोई साइन नहीं है तो आप प्लस ले लोगे। तो कौन बड़ा दिख रहा है, 72 बड़ा दिख रहा है और उसके उल्टे हाथ में माइनस है, तो आंसर में भी क्या आएगा, माइनस। साइन तो बड़े वाले का आ गया। अब दोनों नंबर के साइन देख के पता करो कि आपको ऐड करना चाहिए या सब्ट्रैक्ट। तो इसके उल्टे हाथ पे क्या है, प्लस, इसके उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस। उल्टे साइन आ रहे हैं, एक प्लस और एक माइनस। उल्टे साइन जब आते हैं प्लस और माइनस तो माइनस होता है। तो आप इन दोनों को सब्ट्रैक्ट करोगे और सब्ट्रैक्ट करके आंसर आ जाएगा 27। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर पार्ट नंबर फोर्थ का। अब देखें पार्ट नंबर फिफ्थ, ब्रैकेट में प्लस का 30 माइनस का 93। तो सबसे पहला वर्क ये ब्रैकेट हटाओ, ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर बाहर कुछ है ही नहीं, जब है ही नहीं तो ऐसे ही लिख दो बिना ब्रैकेट के, प्लस का 30 माइनस का 93। अब ब्रैकेट जब हट जाती है तो साइन बड़े वाले का लगाना होता है। कौन नंबर बड़ा दिख रहा है, 93 बड़ा दिख रहा है और माइनस के साइन के साथ है, तो आंसर में भी क्या आएगा, माइनस। साइन तो लगा दिया। अब दोनों नंबर के साइन देख के आप पता करो कि प्लस करना चाहिए या माइनस। एक में प्लस लग रहा है और दूसरे में माइनस लग रहा है, उल्टे साइन आ रहे हैं, तो प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस। तो आप इन्हें माइनस करोगे और माइनस करके आपका आंसर आ जाएगा 63। तो इस तरह से ये फिफ्थ पार्ट करेंगे। अब आ जाते हैं सिक्स्थ पे, प्लस का 48 माइनस का 48। सबसे पहले तो ब्रैकेट हटाओगे और ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर बाहर कुछ है ही नहीं तो डायरेक्ट लिख दो प्लस का 48, ब्रैकेट हट जाएगी और आगे का माइनस फोर्टी एट। अब ऐसा क्वेश्चन मैं फर्स्ट वाले क्वेश्चनों में भी करा चुका हूँ, ऐसा एक पार्ट क्या कि नंबर तो एक जैसे दिख रहे हैं, एक नंबर के लेफ्ट पे प्लस है और दूसरे वाले नंबर के लेफ्ट पे माइनस है, तो ऐसे में इन्हें हम कट कर देते हैं और आंसर क्या हो जाता है, ज़ीरो। अब आ जाएं सेवन्थ पे। सेवन्थ पार्ट में क्या है, zero minus bracket minus seventy eight. Zero तो बिना ब्रैकेट के है तो इसे तो ऐसे ही लिख दो। ये जो ब्रैकेट है इसके उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस, और इसके अंदर क्या है, माइनस। दोनों साइन एक जैसे है ना, तो ब्रैकेट हटाने पे जब दोनों साइन एक जैसे होते हैं तो प्लस ले लेते हैं और नंबर क्या लिखेंगे, जो नंबर दे रखा था 78। अब ज़ीरो में कुछ भी जोड़ लो आंसर वही आएगा, तो आंसर क्या हो गया, 78। आप इसमें प्लस लगा सकते हो, कोई साइन ही नहीं है तो प्लस ले सकते हो, डायरेक्ट 78 लिख दोगे तो भी ठीक है। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर 7। अब देखें पार्ट नंबर 8, थर्टी सिक्स माइनस, यहाँ क्वेश्चन डिफरेंट है, ये एब्सोल्यूट का साइन आ गया। अभी तक तो ब्रैकेटें आ रही थी हर पार्ट में, ये एब्सोल्यूट है और एब्सोल्यूट मैं फोर्थ ए एक्सरसाइज में आपको पढ़ा चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी थी तो लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो हम सबसे पहले ये एब्सोल्यूट को हटाएंगे। तो 36 को तो ऐसे ही लिखना है। अब ये मत सोचना कि ये ब्रैकेट है तो बाहर माइनस और अंदर भी माइनस तो प्लस कर दें, नहीं, this is not a bracket, ये ब्रैकेट नहीं है। हमें इस माइनस को एज इट इज़ लिखना है सेम, ये तो नीचे एज इट इज़ लिखना है। और एब्सोल्यूट के अंदर जो भी नंबर दिया होता है ना उसका साइन हटा के सिर्फ डायरेक्ट वैल्यू लिख देनी है। तो एब्सोल्यूट हट जाएगा तो साथ में माइनस भी हट जाएगा। एब्सोल्यूट हट गया तो साथ में माइनस भी हट गया, तो बचा क्या, 63। तो एब्सोल्यूट हटाने के लिए मैंने आपको पिछली एक्सरसाइज में पढ़ाई दिया था कि एब्सोल्यूट हटने से प्लस या माइनस जो भी दिया हुआ होगा एब्सोल्यूट के अंदर वो भी हट जाएगा, तो हमने हटा दिया। अब इन दोनों में कहीं ब्रैकेट तो दिख नहीं रही, तो जो बड़ी वैल्यू है ना उसका साइन लगा दो आंसर में। कौन है बड़ा इनमें, 63 बड़ा है और माइनस लग रहा है, तो हम भी आंसर में क्या लगा देंगे, माइनस। अब दोनों के साइन देख लो, 36 के उल्टे हाथ पे कुछ नहीं है तो क्या लगाओ, प्लस, और इसके उल्टे हाथ पे माइनस। प्लस और माइनस क्या होता है, माइनस। तो आप जब इनको माइनस कर लोगे तो आपका आंसर आ जाएगा 27। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर 8। अब देखें पार्ट नंबर 9, एब्सोल्यूट बना हुआ है यहाँ भी और उसके अंदर है ब्रैकेट माइनस एटीन माइनस एटीन और एब्सोल्यूट बंद। तो सबसे पहले हम यहाँ ब्रैकेट हटाएंगे जो एब्सोल्यूट के अंदर है। तो ये एब्सोल्यूट यहाँ से लेकर यहाँ तक एज इट इज़ बना देना है, ये अभी नहीं होगा। इस ब्रैकेट के बाहर क्या है, ना तो प्लस दिख रहा है यहाँ ब्रैकेट के लेफ्ट हैंड पर ना तो प्लस दिख रहा है और ना ही माइनस, तो ब्रैकेट हट के क्या आएगा, माइनस एटीन, फिर दोबारा माइनस एटीन जो आगे दे रखा था। अब अगला वर्क क्या करेंगे, एब्सोल्यूट अभी नहीं हटाएंगे, एब्सोल्यूट लगा रहेगा। दोनों नंबर जो हैं उनके साइन देखेंगे, दोनों नंबर क्या हैं, बराबर बराबर हैं, लेकिन ये कट नहीं पाएंगे। कभी आप कट कर लो, जैसे मैंने यहाँ कट करा था, यहाँ तो कट इसलिए करा था क्योंकि नंबर तो सेम थे बट एक प्लस का था और एक माइनस का, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है, यहाँ पे नंबर तो सेम है बट साइन एक जैसे आ गए, उल्टे साइन नहीं है। तो माइनस एटीन और माइनस एटीन, इनमें बड़ी वैल्यू कौन है, बड़ी तो कोई भी नहीं है, दोनों ही इक्वल हैं। तो आप दोनों में से जिस, जिस मर्जी का चाहें आप साइन लगा लो। यहाँ दोनों जब भर, भर है ही बराबर और दोनों में साइन भी एक जैसा है तो आंसर में भी क्या लगा दो आप, माइनस लगा दो। बड़ी वैल्यू का साइन आता है, दोनों ही आप अपने आप में क्या है, बड़ी हैं। जब बराबर हैं तो हम क्या कहेंगे कि दोनों ही बड़ी हैं, ठीक है ना। अब दोनों के साइन देखो और इन्हें पता करो कि प्लस करना चाहिए या माइनस। तो दोनों के साइन देखो, इसके उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस, इसके उल्टे हाथ पे क्या है, माइनस। माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस होता है। दैट मीन्स हम इन्हें प्लस करेंगे 18 और 18 को, तो आंसर बनेगा 36। अब इक्वल लगा के इस एब्सोल्यूट को हटा देंगे। जब आप इस एब्सोल्यूट को हटा दोगे तो रूल ये है, एब्सोल्यूट हटने से अंदर जो साइन लगा हुआ होता है प्लस या माइनस वो भी हट जाता है। तो सिंपल आंसर क्या आएगा, 36। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर 9। अब देखिए पार्ट नंबर 10, ब्रैकेट में माइनस का 38 प्लस ब्रैकेट में प्लस 80। सबसे पहला स्टेप क्या है, आप ब्रैकेट हटाओ। जब ये ब्रैकेट हटाओगे तो ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर कुछ है ही नहीं। जब कुछ है ही नहीं तो ब्रैकेट ऐसे ही हट के माइनस थर्टी एट आ जाएगा। ये ब्रैकेट हटाओगे तो ब्रैकेट के उल्टे हाथ पे प्लस है और अंदर भी क्या है, प्लस। दोनों साइन एक जैसे हैं। जब दोनों साइन एक जैसे हैं तो क्या करेंगे आप, प्लस और प्लस सेम साइन हो तो प्लस ही लिया जाएगा 80। अब ब्रैकेट कहीं नहीं बची। जब ब्रैकेट नहीं बचती तो साइन बड़े वाले का लगा दो। कौन है बड़ा इनमें, 80। 80 के उल्टे हाथ पर क्या है, प्लस, तो हम भी उल्टे हाथ पर यहाँ प्लस लगा देंगे आंसर में। अब माइनस इसमें है और प्लस इसमें है। माइनस और प्लस बताता है कि आप माइनस करोगे इन दो वैल्यू को। तो जब आप इन दो वैल्यू को माइनस करोगे तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, 42। इन्हें माइनस करके क्या आएगा, 42। तो ये हो गया आपका पार्ट नंबर 10। अब देखिए पार्ट नंबर 11, ब्रैकेट में माइनस का 145 प्लस फिर ब्रैकेट में माइनस का 55। सबसे पहला स्टेप क्या करेंगे, ब्रैकेट हटा देते हैं। ब्रैकेट के उल्टे हाथ पर यहाँ कुछ है ही नहीं बाहर, तो ऐसे ही लिख दो बिना ब्रैकेट के माइनस का 145। यहाँ ब्रैकेट के बाहर उल्टे हाथ पर क्या है, प्लस, और अंदर क्या है, माइनस। प्लस और माइनस क्या होता है, प्लस और माइनस होता है माइनस, तो आप माइनस करोगे, उल्टे साइन है ना तो माइनस लगा दोगे और 55 लिख दोगे। अब जब ब्रैकेट हट जाती है तो साइन किसका लगा देते हैं, बड़े वाले का। बड़ा नंबर कौन है, 145 बड़ा दिख रहा है, जिसके उल्टे हाथ पे माइनस है, तो आंसर में भी माइनस आ जाएगा। अब दूसरी चीज़, इसके उल्टे हाथ पे माइनस है, इसके भी उल्टे हाथ पे माइनस है, तो माइनस और माइनस क्या होता है, प्लस होता है। तो आप इन दोनों को प्लस कर लोगे। जब आप इन दोनों को प्लस कर लोगे तो आपका आंसर हो जाएगा 200। तो ये हो गया आपका फाइनल आंसर इलेवेंथ पार्ट का। अब देखिए ट्वेल्थ पार्ट, ज़ीरो प्लस ब्रैकेट में माइनस का 81, ज़ीरो प्लस माइनस का 81। सबसे पहला वर्क क्या करेंगे आप, ज़ीरो को तो ऐसे ही लिखेंगे, ब्रैकेट के बाहर है प्लस और अंदर है माइनस, तो प्लस और माइनस उल्टे साइन है तो हम क्या लेंगे, माइनस। 81 को ऐसे ही लिख देंगे। अब अगला स्टेप, ब्रैकेट जब हट जाती है तो हमें साइन बड़े नंबर का लगाना होता है। 81 बड़ा दिख रहा है जिसके उल्टे हाथ पे माइनस है, तो हम भी आंसर में क्या लगाएंगे, माइनस। और एक ज़ीरो है, ज़ीरो का मतलब कुछ नहीं, नथिंग, ज़ीरो मीन्स नथिंग, तो ज़ीरो को छोड़ दो, तो बचा क्या नंबर, 81। तो फाइनल आंसर आपका क्या आएगा, माइनस का 81। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड।
आज हम इतने ही क्वेश्चन करेंगे। आई होप आज का पढ़ाया हुआ टॉपिक आप सबको समझ आ गया होगा। If you like my way of teaching then please like, comment और शेयर जरूर करें। In the next video I will give you remaining question of this exercise.